कि ही गाइस दिससर मोस्ट वलकेमट अगौं कर रहे हैं ।हीं है कि दुडब धनू कुछ हूं चैनल लॉंप लीवली । आज मैं शेयर कर रहे हूं अप सभी के साथ्थ हम सभी की फेवरेट मेगी की रेसिपी। येस लागी की recipe और वो भी मेरी secret, जिस तरह से मैं मैगी को बनाकर खाती हूँ, मैं वो recipe आज हो लोगों किसे शेर कर रही हूँ, मैं इसे बचपन से खाते आ रही है और यह मेरी favorite है। इसे बनाना मैने अपनी मम ममा से सीखा है, तो all credit goes too my mama इसको बनाना तो बहुत ही एजी है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई जाती है, मगर इसमें एक खास इंग्रीडियन्ट है, जिसे एड़ करके मैगी का स्वाद हो जाता है दो गुना, तो गाइस वीडियो को मिस तो बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि आज मैं आप लोगों के स मसाला है, उसको टक कर दे पाएगा, तो गाईस मने बढ़ाई रख दी है, गैस पर और अब मैं इसमें आट कर रही हूँ, आप आप में यहां पर यूज कर रही हूँन, इसमें चारा हम प्यास, हलका गूलएं जोड़न ब्राउन, इधर प्यास हो गई हमारी गूलएं ब्र यह मैंने फ्रेश मटर लिया है और यह आप्शनल है आप चाहें तो डाले वरना ना डाले पारिएह गर्र में और अब मै uw닿 हमारा नश्मान के साथ में उसामाला है correcting इसक्त कश्खवल के हम्मेर में झाल रहीं करते ही मैंने यह देपे में तोका चाहिद से शब्सक्षान डाला है या फिर एक यूज़ल यह हमारा मसाला और टमाटर अच्छे से गया भून अब मैं इसमें डाल रही थोड़ी सी हरी धन्या अब इसको हमें करना है थोड़ा सप्राइब मसाले को करीं एक मिनट तक मैंने भूला है अब मैं इसमें एद कर रही हूं पानी मैंने पूरे दो कप डाला है, कलर तो काफी अच्छा रहा है, लेट सी कैसी बनती है ये मैगी, पानी में आ गया है उबाल, और मैं इसमें एक्ट कर रहे हूँ, 140 स्पून सॉल्ट, वैसे तो मसाले में सॉल्ट होता है, मगर हमने अलग से सबजें अट करी हैं, तो नमक कम हो जाता है, इसलिए मैंने इसमें नमक डाला है, आप अपने अकॉर्डिंट टेस्ट नमक डाल सकते हैं, और अब मैं इसमें एट करूंगी हमारी मैगी, तो मैगी को मैट 20 से कर रही हूँ, ग्रैक और फिर इसको एक बर और, अब हमें इसे करना अच्छे से मैक्स, तो यह देखिए पानी में हमारी मैगी हो गई है मैक्स, अच्छे से, अभी हमें से अच्छे से पकाना है, वैसे तो मैगी पर लिखा होता है, 2 मिनिट नूडल अगर कभी भी दो मिनिट में मेरी मैगी तो नहीं पकी है या आपकी पकी है मुझे कॉमेंट्स में जरूर बताईएगा अगर आप उसको चलाएंगे नहीं तो आपकी मैगी बहुती जादा ओवर कुक्ट हो जाएगी और वो काफी मोटी मोटी से दिखेगी इसलिए आप मैगी को चलाते रहिए इससे हमारी मैगी सभी तरफ से अच्छे से पक जाती है और देखने में खाने में बहुत जादा अच तो गैस मैंने मैगी को तो मिनिट तक लो फ्लम पर पकाया है आप देख सकते है मैगी काफी अच्छी पक गग गई है और इस मेगी को कलर बहुत जादा अच्छा यह है फमारी जो ईरजजails मैगी मसाला है उससे तो लीजे दोस्तों हमारी स्पेशल स्प्रेट मैगी बनकर यह दिखने में तो काफी डिलिशियस लग रही है खाकर भी मैं आपको इसका टेस्ट बता हूँ तो यहां आती है बात मेरी सीक्रेट मैगी मसाला रेसिपी तो गाइस जो सीक्रेट इंग्रीडियन्स था वो है यह मुंफली गाइस यकीन मानिए मैं इसे बच्पन से खाते आर सिर्फ यह थोड़ी सी रोस्टेट अच्छी भूनी हुई मुंफिली को आप अपनी मैगी की उपर इस तरीके से स्प्रंकल कर देंगे तो मैगी का टेस्ट दो गुना छोड़िये चार गुना बढ़ जाएगा मैगी देखने में ही नहीं खाने में भी बहुत जादा मैगी मसाला तो टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा है जैसी हमारी ओर्जिनल मैगी मसाला है इसका टेस्ट उससे थोड़ा स्पाइसी है बैट येस मैं जरूर चाहूंगी कि आप इस स्पेशल मैगी मसाला को ट्राइ करें और मुझे कॉमेंट्स में बताएं कि आपको ये स्पेशल मसाला बहुत ही पॉफेक्ट है तो गैज मैं आपको फिर मिलती हूँ एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ तिल देन आप अपना ख्याल रखें एड हैपी स्टे हैपी बाबाई सी यू